Hello friends, this is Hitesh and welcome to special notes. Video segment में बात करेंगे science से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, लाइकेनों के भीतर सहजीवी संबंध बनाने वाले दो सूक्ष्मजीव कौन से होते हैं? ऑप्शन है फफूंद और प्रोटोजोआ, शैवाल और जीवाणु, जीवाणु और प्रोटोजोआ, या फिर शैवाल और फफूंद। इनमें से एक ऑप्शन हमें बताना है। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है अपने पास वो हो जाएगा शैवाल और फफूंद। ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संश्लेषित रेशों को डैश रेशा भी कहते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन है घर का बना रेशा, कृत्रिम रेशा, मानव निर्मित रेशा या फिर प्राकृतिक रेशा। तो दोस्तों जो संश्लेषित संश्लेषित रेशे होते हैं उनको मानव निर्मित रेशे भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो नरम धातुओं के नाम लिखिए जिन्हें चाकू से काटा जा सकता है। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है सोडियम, तो सोडियम को भी अपन काट सकते हैं। दूसरा है पारा, पारा नहीं, फास्फोरस नहीं, पोटेशियम को भी अपन काट सकते हैं, यानी ए और डी को हम काट सकते हैं, यानी ऑप्शन नंबर जो थर्ड है अपना ये एक सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको पेट्रोलियम और पानी के मिश्रण के साथ प्रदान किया जाता है, दोनों को अलग अलग करने के लिए कौन सी विधि यूज में आएगी? पहली है निस्पंदन, अवसादन, निस्तारण या फिर आसवन। तो दोस्तों निस्तारण विधि इसमें काम आएगी। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्याम एक चूल्हा पर आलू करीब खाना बना रहा था। अपने आश्चर्य के लिए उन्होंने देखा कि तांबा पोत बाहर से काला हो जाता हो रहा था, इस कारण हो सकता है। ऑप्शन है ईंधन का उचित दहन, आलू करी के अनुचित खाना पकाना, ईंधन का अनुचित दहन, तांबा पोत जल रहा है। दोस्तों इसका कारण ये हो सकता है कि जो ईंधन है वो उचित तरीके से जल नहीं रहा, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, उस कथन को पहचानिए जो कोशिकाओं के बारे में सही है। कोशिकाओं के बारे में सही है। ऑप्शन देखते हैं, कोशिकाओं को लेंस की सहायता के बिना आसानी से देखा जा सकता है, तो ये तो बिल्कुल गलत है। कीट का अंडा कोशिका नहीं होता, गलत है। एक कोशिक जीव में एकल कोशिका सभी कार्य कर सकती है, तो ये बात सही है। बहुकोशिका जीवों में कोशिकाओं का आकार और आकृति एक समान होती है, तो ये कहना भी गलत है, यानी ऑप्शन नंबर जो थर्ड है ये बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अपन, निम्नलिखित कथनों का अध्ययन करें, इनमें से कौन सा कथन सही है, ये अपने को बताना है कि कौन सा कथन सही है। देखते हैं, बाहरी निषेचन पानी और ज़मीन पर हो सकता है, गलत है। मछली के अंडे चारों तरफ से सुरक्षित करने के लिए, ये भी गलत है। मानव अंडे के सिर मध्य, ये भी गलत है। वयस्क स्त्रियों में हर महीने एक कल परिपक्व अंडा अंडवाहिनी में छोड़ दिया जाता है, ये बात सही है। यानी चौथा ऑप्शन सही है, केवल चौथा। तो ऑप्शन नंबर जो डी है ये अपना सही हो जाएगा, केवल डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अपन, जब एक दूसरे के संपर्क में आते हुए पृष्ठ सापेक्ष गति करें या गति करने की प्रवृत्ति रखे तो घर्षण बल, ऑप्शन है केवल तभी कार्य करता है जब वस्तुएं ठोस हो, तो ऐसा तो नहीं है, ये कहना उचित नहीं है। केवल तभी कार्य करता है जब दोनों वस्तुओं में एक द्रव, गलत। केवल तभी कार्य करता है जब दोनों में एक गैस, गलत। इस पर निर्भर नहीं करता है कि वस्तु ठोस, द्रव या गैस है, सही बात है। यानी ऑप्शन नंबर फोर इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ध्वनि का तारत्व ज्ञात किया जाता है, ऑप्शन है आवृत्ति से, आयाम से, चाल से या फिर इसकी प्रबलता से। तो दोस्तों तारत्व, ध्वनि का तारत्व ज्ञात किया जाता है इसकी आवृत्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, आपतित किरण तथा परिवर्तित किरण के बीच कोण साठ डिग्री का बन रहा है तो आपतन कोण का मान कितना होगा? आपतन कोण का मान कितना होगा? आपतित कोण, आपतन कोण का मान, यानी देखिए आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच साठ डिग्री का है तो आपतन कोण और परावर्तन कोण बराबर होते हैं, तो आपतन कितना हो जाएगा, साठ का आधा तीस डिग्री का हो जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, निम्नलिखित में से सही कथन का चयन कीजिए। सही कथन का चयन हमें करना है, तो देखते हैं, ठोस का द्रव अवस्था से गुजरे बिना वाष्प में रूपांतरण वाष्पन कहलाता है, गलत बात है। वाष्प का द्रव अवस्था से गुजरे बिना ठोस में रूपांतरण ऊर्ध्वपातन कहलाता है, तो ये बात सही है। वाष्प का द्रव अवस्था से गुजरे बिना ठोस में रूपांतरण हिमीकरण कहलाता है। ठोस का द्रव रूपांतरण उद्वा, ये भी गलत है। तो ऑप्शन नंबर जो टू है ये इस बिल्कुल सही है यहाँ पे, बाकी सब कथन गलत है। नेक्स्ट है, ओस, ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान होता है। तो दोस्तों ऑक्सीजन के एक परमाणु का द्रव्यमान होता है सोलह बटे ये जो दिया हमें छः पॉइंट जीरो दो दो गुणा दस की घात तेईस, ये सही आंसर इसका हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास, कोशिका फूल जाएगी यदि, कोशिका फूल जाएगी यदि। ऑप्शंस हैं अपने पास, कोशिका के भीतर जल के अणुओं की सांद्रता उसके बाहर चारों ओर उपस्थित जल के अणुओं की सांद्रता से अधिक हो। दूसरा ऑप्शन है अपने पास, कोशिका के बाहर चारों ओर उपस्थित जल के अणुओं की सांद्रता से अधिक हो, या फिर कोशिका के भीतर तथा उसके बाहर के जल के अणुओं की सांद्रता समान हो, या फिर लास्ट ऑप्शन है जल के अणुओं की सांद्रता महत्व नहीं रखती है। तो दोस्तों कोशिका कब फूल जाएगी? जब कोशिका के बाहर चारों ओर उपस्थित जल के अणुओं की सांद्रता अधिक हो, यानी अपना जो ऑप्शन नंबर टू है ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है अपने पास, नई कोशिका का निर्माण पूर्व स्थित कोशिका से होने की बात किसने कही? ऑप्शन है हेकल ने, विर्चो ने, हुक ने, स्लाइडेन ने। तो दोस्तों ये जो बात है ये कही थी विर्चो ने, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फुटबॉल के खेल में कोई गोल रक्षक गोल पर तीव्र गति से आती बॉल पकड़ने के पश्चात अपने हाथों को पीछे की ओर खींचता है, ऐसा करके गोल रक्षक। ऑप्शन है बॉल पर अधिक बल लगा पाता है, बॉल द्वारा हाथों पर लगे बल को कम करता है, संवेग परिवर्तन की दर में वृद्धि कर देता है, संवेग परिवर्तन की दर में कमी कर पाता है। तो दोस्तों जो हम्म, गोल रक्षक था तीव्र गति से आती बॉल पकड़ने के पश्चात अपने हाथों को पीछे की ओर खींचता है, इससे क्या होता है कि जो बॉल द्वारा हाथों पर जो बल लगता है, यानी कि जो बल लगता है चोट ना लगे इसलिए ऐसा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है अपने पास, कोई सेब किसी वर्क से पृथ्वी पर पृथ्वी व सेब के बीच गुरुत्वाकर्षण बल के कारण गिरता है। यदि पृथ्वी द्वारा सेब पर आरोपित बल का परिणाम F1 है तथा सेब द्वारा पृथ्वी पर आरोपित बल का परिणाम F2 है तो F2 की तुलना में F1 बहुत अधिक होगा, F1 की तुलना में F2 बहुत अधिक होगा, F2 की तुलना में F1 केवल थोड़ा अधिक होगा या F1 व F2 बराबर होंगे। तो दोस्तों जो F1 और F2 है ये दोनों बराबर होंगे, यानी ऑप्शन नंबर जो फोर है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन, दस एम एम लंबी कोई सुई किसी अवतल दर्पण के सामने ऊर्ध्वाधर रखी है। इस सुई का पाँच एम एम लंबा प्रतिबिंब दर्पण के सामने तीस सेंटीमीटर दूरी पर बनता है। दर्पण की फोकस दूरी है। तो दोस्तों इसकी न्यूमेरिकल कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और इसका जो फोकस दूरी है वो आ जाएगी बीस सेंटीमीटर, माइनस बीस सेंटीमीटर इसकी फोकस दूरी आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारों के टिमटिमाने का कारण है। ऑप्शन है वायुमंडलीय जल बूंदों द्वारा प्रकाश का विक्षेपण, वायुमंडल में परिवर्ती अपवर्तनांकों की विभिन्न परतों द्वारा प्रकाश का अपवर्तन, वायुमंडलीय धूल कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन, बादलों द्वारा प्रकाश का आंतरिक परिवर्तन। तो दोस्तों ऐसा इसलिए होता है वायुमंडल में परिवर्ती अपवर्तनों की विभिन्न परतों द्वारा प्रकाश का अपवर्तन होता है, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोई विद्युत केतली 220 वोल्ट पर प्रचलित होने पर एक किलोवाट विद्युत शक्ति उपभोग करती है, इसके लिए किस अनुमनता के फ्यूज तार का उपयोग किया जाना चाहिए? ऑप्शन है one volt two M sorry one ampere, two ampere, four ampere या फाइव एम्पियर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फाइव एम्पियर। नेक्स्ट है, आमाशय का स्तर निम्नलिखित में से एक की उपस्थिति कारण सुरक्षित बना रहता है, सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन है पेप्सिन, श्लेष्मा, लार एमाइलेज या पित्त रस। तो इसका सही कारण हो जाए आंसर हो जाएगा श्लेष्मा। श्लेष्मा कारण जो आमाशय का स्तर सुरक्षित बना रहता है। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतने ही क्वेश्चन मिलते हैं इसी प्रकार की एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।